आज मैं आपको इस वीडियो में हरियाणा बोर्ड ने जो सेशन 2022 और 23 के लिए टेंथ क्लास की इतिहास की नई बुक लगवाई है, जिसमें टोटल नौ पार्ट हैं, इन सभी पाठों के महत्वपूर्ण एक एक नंबर वाले क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में करवाऊंगा, ताकि आप 25 तीन 2023 को सामाजिक विज्ञान का जो आपका एग्जाम है उसकी अच्छे से तैयारी कर सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले, ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब क्वेश्चन देखते हैं। history की बुक से सभी नौ पाठों के एक एक नंबर वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है मैंने यहाँ पर नोटबुक में तैयार कर रखे हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा नामक स्थान का 1921 ईस्वी में उत्खनन किसने किया? तो आंसर है इसका दयाराम साहनी ने। अगला क्वेश्चन है 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो नामक पुरास्थल की खुदाई किसने की? तो इसका आंसर है राखल दास बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के किस स्थल से जुते हुए खेत के साक्ष्य यानी कि सबूत मिले हैं? तो आंसर है कालीबंगा। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के किस पुरास्थल से प्राप्त मुहर यानी कि सिक्के पर नाव क्या, नाव का चित्र अंकित है यानी कि नाव का चित्र छपा हुआ है? तो आंसर है मोहनजोदड़ो से, यानी कि मोहनजोदड़ो से जो है सिक्का मिला था जिस पर नाव अंकित थी यानी कि छपी हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के लोग निम्नलिखित में से किस देवता की पूजा करते थे? तो आंसर है इसका पशुपति शिव। इनमें से कौन सा पशु मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहर पर अंकित नहीं है? यानी कि मोहनजोदड़ो से जो सिक्के मिले थे, मुहरें मिली थी, उस पर कौन सा जो पशु है छपा हुआ नहीं है? तो आंसर आएगा ऊंट। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के लोग निम्नलिखित में से किस वृक्ष की यानी कि किस पेड़ की पूजा करते थे? तो आंसर है पीपल। निम्नलिखित में से किस पुरास्थल के उत्खनन से बाढ़ के प्रमाण मिले, मिले हैं यानी कि बाढ़ आने के सबूत मिले हैं? तो वो मिले हैं मोहनजोदड़ो से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मोहनजोदड़ो किस प्रांत में स्थित है? तो आंसर है सिंध, जो कि पाकिस्तान में है। अगला है, सरस्वती सिंधु सभ्यता का कौन सा पुरास्थल हरियाणा में स्थित है? यानी कि हरियाणा में सिंधु सरस्वती सिंधु सभ्यता के जो सबूत हैं, पुरास्थल है जो, वो कहाँ कहाँ पर है? राखीगढ़ी, बनवाली और मिथाथल। लोथल किस राज्य में स्थित है? यानी कि गुजरात में। और कालीबंगा नामक पुरास्थल किस राज्य में है? तो इसका आंसर है राजस्थान। सरस्वती सिंधु सभ्यता को किन अन्य नामों से जाना जाता है? यानी कि इसके अन्य नाम बताने हैं, तो इसको सिंधु सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है और हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो में मुख्य सड़कें तथा गलियां कितनी चौड़ी होती थी? तो सड़कें होती थी 9.15 मीटर चौड़ी और गलियां होती थी 3.0 यानी कि 3 मीटर चौड़ी होती थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता से प्राप्त पर प्रस्तर मूर्ति में सबसे उल्लेखनीय मूर्ति कौन सी है? तो आंसर है 19 सेंटीमीटर लंबी खंडित यानी कि टूटी हुई पुरुष की मोहनजोदड़ो से प्राप्त मूर्ति। धातु की नर्तकी की मूर्ति सरस्वती सिंधु सभ्यता के किस स्थल से प्राप्त हुई है? तो आंसर है मोहनजोदड़ो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, मिस्र के पिरामिड युग का काल क्या था? तो आंसर है इसका 3400 ईस्वी पूर्व से 2160 ईस्वी पूर्व। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन मिस्र में नील का देवता कौन था? तो आंसर है ओसिरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असुर नामक नगर का संबंध निम्नलिखित में से किस सभ्यता से है? तो इसका आंसर है असीरिया। अगला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया सभ्यता में वनस्पति और कृषि का देवता कौन होता था? तो आंसर है तमूज, तमूज। अगला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया सभ्यता में नरगल किसका देवता था? तो आंसर है प्लेग का देवता। अगला क्वेश्चन है, हिस्टोरिका नामक ग्रंथ की रचना किसने की? तो इसका आंसर है हेरोडोटस। अगला क्वेश्चन है, यूनानी सभ्यता में स्वतंत्र श्रमिकों को क्या कहा जाता था? तो आंसर है थीट्स। अगला क्वेश्चन है, रोम का प्रथम सम्राट कौन था? तो इसका आंसर है रोमुलस। रोमन सभ्यता में युद्ध का देवता था, तो आंसर है मार्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोमन सभ्यता में युद्ध का देवता कौन था? तो आंसर है मार्स। दोबारा रिपीट हो गया ये। अगला क्वेश्चन है, पीला सम्राट किस चीनी शासक को कहा जाता था? तो आंसर है हुआंग टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन में विद्वान अध्यापक तथा उच्च शिक्षा प्राप्त व्यक्ति को क्या कहा जाता था? तो आंसर है मंदारिन। अगला क्वेश्चन है, कम्यूस कन्फ्यूशियस किस देश के दार्शनिक थे? तो आंसर है चीन। उत्तरी मिस्र की राजधानी व राजचिन्ह का नाम लिखे, तो राजधानी थी बूटो और राजचिन्ह था मधुमक्खी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर ने मिस्र पर कब आक्रमण किया? तो आंसर है इसका 332 ईस्वी पूर्व में। अगला क्वेश्चन है, सुमेरिया की लिपि को क्या कहा जाता है कहा जाता है? तो इसका आंसर है कीलाक्षर लिपि, कीलाक्षर लिपि। अगला क्वेश्चन है, सात पहाड़ियों का नगर किसे कहा जाता है? तो आंसर है रोम को। रोम की सभ्यता में कर वसूलने वाले अधिकारी क्या कहलाते थे? तो आंसर है सेंसर्स। और चीन में राजा को क्या कहते थे? तो आंसर है वांग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माया सभ्यता का पंचांग कब शुरू किया गया था? तो आंसर है इकतीस सौ चौदह ईस्वी पूर्व में। मिस्र का राजा फराओ कहलाता था, सही और गलत में से बताना था, तो आंसर है इसका सही। मेसोपोटामिया के दक्षिणी भाग में नील नदी के किनारे बेबीलोनिया की सभ्यता का विकास हुआ, तो इसका सही और गलत में आंसर बताना था, तो आंसर है इसका गलत। अगला क्वेश्चन है, होमर ने ओडिसी की रचना की, सही या गलत? तो आंसर है इसका सही। निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो आंसर है इसका ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे प्राचीनतम वेद है। महावीर स्वामी को निर्वाण की प्राप्ति कब हुई? तो आंसर है इसका पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व। दिगंबर व श्वेतांबर श्वेतांबर किस दर्शन से संबंधित है? तो आंसर है इसका जैन धर्म से। अगला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो आंसर है इसका जन्म हुआ पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व और स्थान है लुम्बिनी, नेपाल में। महात्मा बुद्ध के ज्ञान प्राप्त करने की घटना को क्या कहा गया? तो आंसर है संबोधि। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए पहले उपदेश को क्या कहा गया है? तो आंसर है धर्म चक्र परिवर्तन। किस दर्शन के लोग अपने शवों को ऊंची मीनार पर खुला छोड़ देते हैं जिससे दखमा या टावर ऑफ साइलेंस कहते हैं? तो आंसर है इसका पारसी। जैन धर्म में कितने तीर्थकर हुए हैं? तो आंसर है इसका चौबीस। कौन सा वेद भारतीय संगीत का मूल है? तो आंसर है सामवेद। और त्रिरत्न का संबंध किस दर्शन से है? तो आंसर है इसका जैन दर्शन से। अगला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के घर त्यागने की घटना को बौद्ध साहित्य में क्या कहा गया है? तो इसका आंसर है महाभिनिष्क्रमण। महात्मा बुद्ध के शरीर त्यागने की घटना को बौद्ध साहित्य में क्या नाम दिया गया है? तो महापरिनिर्वाण। अगला है, असत्य का अर्थ है, तो आंसर है चोरी न करना। अगला क्वेश्चन है, उपनिषद वेदों का सार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री महामंत्र डैश वेद से संबंधित है, तो आंसर है ऋग्वेद से। कन्फ्यूशियस नामक समाज सुधारक का संबंध किस देश से है? तो आंसर है चीन से। मध्यकालीन यूरोप में बड़े भू भूस्वामी क्या कहलाते थे? तो आंसर है काउंट। युद्ध में मरना या मारना किसकी वीरता का परिचायक था? तो आंसर है नाइट। निम्नलिखित में से किस स्त्री ने पर्दा त्याग कर दिल्ली सुल, सुल्तान का सिंहासन संभाला था? सल्तनत का, सुल्तान नहीं सल्तनत का सिंहासन संभाला था, तो आंसर है रजिया सुल्तान।
निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय को आग के हवाले कर दिया था? तो आंसर है बख्तियार खिलजी ने। अगला क्वेश्चन है, तुगलकनामा के रचयिता कौन थे? तो आंसर है अमीर खुसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने युद्ध बंदियों को दास बनाने की प्रथा को बंद कर दिया था? तो आंसर है अकबर ने। पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन थे? तो आंसर है चंदर बरदाई। अगला क्वेश्चन है, राज तरंगिणी के लेखक कौन थे? तो आंसर है कल्हण। मध्यकालीन यूरोप में किस वर्ग पर समाज की रक्षा का भार था? तो आंसर है सामंतों पर। मध्यकालीन यूरोप में योद्धा वर्ग के लोग क्या कहलाते थे? तो आंसर है नाइट। ईसा मसीह का जन्म कब हुआ? तो आंसर है छह ईस्वी पूर्व। क्रूसेड कितने अभियानों के समूह को कहा जाता है? तो आंसर है आठ। हिजरी संवत का आरंभ कब हुआ? तो आंसर है 622 ईस्वी में। कौन से क्रूसेड में फ्रांस के शासक लुई नवम की मृत्यु हो गई और अभियान रुक गया? तो आंसर है आठवां क्रूसेड। रोमन साम्राज्य का पतन हुआ, आंसर है पांचवी सदी में। ईसाइयत और इस्लाम के टकराव को क्या कहा जाता है? तो आंसर है क्रूसेड। कोलंबस ने अमेरिकी महाद्वीप की खोज कब की? तो आंसर है इसका चौदह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, मोहम्मद गोरी के भारत पर आक्रमण के समय कन्नौज का शासक कौन था? तो आंसर इसका जयचंद राठौर। महमूद गजनवी की मृत्यु कब हुई? तो 1030 ईस्वी में। पानीपत की प्रथम लड़ाई में बाबर ने किसे पराजित किया था? तो आंसर है इब्राहिम लोदी को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आक्रमणकारी भारत से प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा और मयूर सिंहासन लेकर ईरान चला गया था? तो आंसर है इसका नादिर शाह। करनाल का युद्ध कब हुआ? 24 फरवरी सत्रह ईस्वी में। किस आक्रमणकारी ने भारत पर 1175 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक आक्रमण किए? तो आंसर है मोहम्मद गोरी ने। मोहम्मद गोरी के भारत पर आक्रमण के समय दिल्ली व अजमेर पर किसका शासन था? तो आंसर है चौहान शासक पृथ्वीराज तृतीय का। पानीपत की तीसरी लड़ाई किसके बीच हुई? तो आंसर है अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। पानीपत की पहली लड़ाई डैश ईस्वी में हुई? तो आंसर है 1526 ईस्वी में। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो आंसर है सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। कौन से युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त कर ली थी? तो आंसर है बक्सर के युद्ध के बाद। और निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहा जाता है? तो आंसर है अफ्रीका।
अगला क्वेश्चन है, कांगो फ्री स्टेट किस यूरोपीय शक्ति का उपनिवेश था? तो आंसर है बेल्जियम। और अगला क्वेश्चन है, poverty and on British rule in India के लेखक कौन थे? ये किताब का नाम है और इसके लेखक थे दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन है, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? तो आंसर है रमेश चंद्र दत्त ने। भारत के प्रसिद्ध प्रशासक, आर्थिक इतिहासकार, लेखक तथा रामायण और महाभारत के अनुवादक निम्नलिखित में से कौन थे? तो आंसर है इसका रमेश चंद्र दत्त। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? तो इसका आंसर है 1914 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत के धन के निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था? तो आंसर है दादा भाई नौरोजी ने। और अमेरिका ने खुले द्वार की नीति दी, सही या गलत बताना है इसमें से, तो आंसर है सही। अगला क्वेश्चन है, गोवा डैश का एक उपनिवेश था, तो पुर्तगाल का। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक क्रांति का आरंभ डैश में हुआ, तो आंसर है इसका इंग्लैंड में। नील विद्रोह कब हुआ था? तो आंसर है अठारह सौ उनसठ ईस्वी से 1860 ईस्वी तक। और आनंद मठ की रचना किसने की? तो आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। और स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह कथन किसका है? तो आंसर है बाल गंगाधर तिलक का। और अगला है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आंसर है 1928 में। दिल्ली चलो और जय हिंद का नारा किसने दिया? तो आंसर है इसका सुभाष चंद्र बोस ने। चौरी चौरा की घटना कब हुई थी? तो इसका आंसर है 5 फरवरी 1922 ईस्वी में। रेवाड़ी में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो आंसर है राव तुला राम ने। और गांधी जी ने दांडी यात्रा कितने दिन में पूरी की? तो आंसर है 24 दिन में। गांधी जी ने नमक कानून कब तोड़ा? आंसर है 6 अप्रैल 1930 को। असहयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने कौन सी उपाधि वापस कर दी थी? तो आंसर है केसर ए हिंद की उपाधि। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 ईस्वी को। भारत छोड़ो आंदोलन को किस अन्य नाम से पुकारा जाता है? तो आंसर है इसका अगस्त क्रांति के नाम से। बा, बाल गंगाधर तिलक ने मराठी भाषा में डैश नामक अखबार का संपादन किया, तो आंसर है केसरी। भारतीय संसद द्वारा जम्मू कश्मीर की धारा 370 के तहत मिला विशेष राज्य का दर्जा कब समाप्त कर दिया गया? तो आंसर है 31 अक्टूबर 2019 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? तो आंसर है 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ? तो इसको बनने में लगा था टाइम 2 साल 11 महीने 18 दिन। भारत के पहले आम चुनाव कब हुए? तो उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में।
राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति कब की गई? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो आंसर है मत्स्य, यानी कि मछली पालन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आपातकाल कब लागू हुआ? 25 जून 1975 ईस्वी को। जयप्रकाश नारायण ने किस कवि की पंक्तियाँ सिंहासन खाली करो कि जनता आती है को नारे का रूप दिया? तो आंसर है रामधारी सिंह दिनकर के नारे को। निम्नलिखित में से किसको विश्व में मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है? तो आंसर है इसका doctor A P J Abdul Kalam. अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में भारत की कौन सी महिला संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी? तो आंसर है विजय लक्ष्मी पंडित। अगला क्वेश्चन है, देश में आपातकाल के समय सभी शक्तियाँ किसके पास आ जाती हैं? तो आंसर है राष्ट्रपति। संविधान क्या होता है? आंसर देखें, किसी देश का शासन चलाने के लिए नियम व कानूनों का दस्तावेज संविधान कहलाता है। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। और भारत ने आर्थिक उदारी, उदारीकरण की नीति डैश में अपनाई, तो आंसर है उन्नीस सौ इक्यानवे में।